लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए Tv1India को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
मनपा चुनाव के लिए गुजराती समाज ने मांगा टिकट, उपेक्षा हुई तो भाजपा, शिवसेना और NCP को सिखाएंगे सबक, धरमशी पटेल ने दिए संकेत। अपने काम धंधे और कारोबार से नवी मुंबई के विकास में अहम भूमिका निभाने वाला गुजराती समाज महानगर पालिका चुनाव में प्रतिनिधित्व मांग रहा है। गुजराती समाज को चाहिए अपना नगरसेवक, एनएमएमसी में चाहिए अपना प्रतिनिधि। उद्यमी और समाजसेवी धरमशी पटेल की दलील है कि हम ज्यादा नहीं सिर्फ 3 से 5 लोक प्रतिनिधियों के लिए टिकट मांग रहे हैं जो मनपा में गुजराती समाज की आवाज बुलंद कर सके।
हमारे हिसाब से आज नई मुंबई से हम लोग 85 से नई मुंबई में हैं और मेरे ख्याल से चौथा या पांचवा इलेक्शन है महानगर पालिका का। तो हमारा समाज का बहुत बड़ा नई मुंबई में योगदान है और इसी हिसाब से हमको नगर पालिका में इस टाइम टिकट मिलना चाहिए, ऐसा हमारा एक अंदाज है। भले किसको भी देवे समाज में, मगर एक टिकट हमारे समाज को कोई भी पार्टी से मिलना ही चाहिए, क्योंकि हमारे समाज ने नवी मुंबई को बहुत कुछ दिया है। आज जो नवी मुंबई को जो इक्कीस का सदी का शहर कहला जाता है, उसमें हमारी समाज ने बहुत कुछ नवी मुंबई को दिया है और आज भी हम देते रहे हैं। इसके लिए हमारा अधिकार है कि इस समाज को इस टिकट मिलना चाहिए। मैं समझता हूँ कि 90% नवी मुंबई के अंदर गुजराती और मारवाड़ी समाज के बिजनेसमैन है, 90%। उसमें 10 टका ही कुछ अलग कास्ट के होंगे दुकान और apmc में। इस हिसाब से नवी मुंबई महानगर पालिका के इलेक्शन में कोई भी प्रतिनिधि एक देना चाहिए और मिलना भी चाहिए, क्योंकि हम लोग का हक लगता है। आज हम लोग नई मुंबई में 85 से रहते हैं, नेरुल में जब कुछ नहीं था तब हम नेरुल में आए हैं और आज नई मुंबई जो बसाने का जो हमारा जो हाथ है एक, हमने बहुत कुछ समझो बिल्डर में पकड़ो, आ, दुकान में पकड़ो, हर एक बिजनेस में आज व्यापारी नई मुंबई में बहुत कुछ आगे निकले हैं।
समझना कठिन नहीं है कि नवी मुंबई का सकल गुजराती समाज सबसे अधिक ganeshnaik के साथ रहा है, लेकिन उसे अब तक न तो टिकट मिला है न ही अपेक्षित सम्मान मिला है। अब जबकि नवी मुंबई में नाइक और भाजपा के खिलाफ mahavikasaghadi ताल ठोक रही है, तब उपेक्षित गुजराती समाज नाइक के खिलाफ जाकर उनकी जीत का खेल बिगाड़ सकता है। समाज के नेता इसका स्पष्ट संकेत भी देने लगे हैं।
नाइक साहब को हमने आज 15 साल से सपोर्ट कर रहे हैं और हमने सपोर्ट किया है।
गए टाइम की बात करता हूँ, एक्चुअली अधिकार मेरा था टिकट का, लेकिन नाइक साहब ने हमारे वार्ड में सुरेश सेठी को टिकट दिया था। एक्चुअली मेरा हक लगता था, मैं साहब के पास गया भी था, उसमें बिराजदार साहब ने बोला भी था कि इस समाज को एक टिकट देना चाहिए, मगर अभी क्या होता है, अंदर से क्या होता है कुछ पता नहीं चलता है। हमारे जगह पे सुरेश शेट्टी को टिकट दिया था, बल्कि वो आदमी शिवसेना में था और NCP में आया, उसको टिकट दिया। हम आज 20 साल से नाइक साहब को सपोर्ट करते आ रहे हैं, लेकिन हमारा कोई सुनवाई नहीं होता है, कोई देखता नहीं है। आज 20 साल से हम लोग ये कर रहा है, तो अगर उधर टिकट नहीं मिला तो उधर हाथ मारेंगे हम, मारना तो है ही। अभी हमने नक्की किया है कि इस टाइम हमको खड़ा रहना ही है, भले चाहे टिकट देवे नहीं, लेकिन इंडिपेंडेंट रह के हम पक्का रहेंगे खड़ा।
गौरतलब है कि अप्रैल में नवी मुंबई मनपा के चुनाव होने हैं। ऐसे में गुजराती समाज ने जिस तरह अपनी आवाज बुलंद की है, वह सभी पार्टियों के लिए एक अल्टीमेटम है। देखना होगा कि 2020 के इस चुनावी खेल में गुजराती पासा किस पर भारी पड़ता है। Bureau report, TV1 India.